भगवती श्री parvati भगवान शिव की आदि शक्ति हैं। उन्होंने जहां विनय और प्रेम की प्रतिमूर्ति होकर पति के आधे अंग में स्थान प्राप्त किया और उन्हें अर्धनारीश्वर बनाया, वहीं स्वामी को अपनी विराट शक्ति देकर मृत्युंजय के रूप में प्रतिष्ठित किया। इसके साथ ही साथ आपको ये भी मालूम है कि बदलते समय के साथ लोगों के जीवन में कई सारे बदलाव भी आते रहते हैं और आए भी क्यों ना, बदलाव आखिर इस प्रकृति का मुख्य नियम है और इसीलिए कहा जाता है कि सभी व्यक्तियों का अच्छा और बुरा समय आता जाता रहता है। जैसा कि हमने आपको बताया कि किसी भी ग्रह नक्षत्र में हुए परिवर्तन का सीधा असर हर एक व्यक्ति के जीवन पर पड़ता है, उसी के बारे में आज हम आपको ये बताने जा रहे हैं कि ग्रहों से अपनी दशा बदली है, जिससे maha parivartan होने वाला है, जिसमें कई सालों के बाद भोलेनाथ और माता parvati का आशीर्वाद कुछ राशियों पर विशेष रूप से मिलेगा और इस संयोग की वजह से आपके सभी मनोरथ भी पूरे होंगे और आपको जीवन में सफलता हासिल होगी। आपको बता दें कि इस परिवर्तन के शुभ संयोग से 6 राशि के जातकों पर शिव parvati की विशेष कृपा रहने वाली है और इन 6 राशि वाले लोगों को शिव parvati की कृपा से बहुत ही ज्यादा आर्थिक लाभ मिलने के योग बन रहे हैं और ये राशियां कुछ इस प्रकार से हैं। पहला, मेष राशि। मेष राशि के जातकों के लिए आने वाला समय बहुत ही शुभ रहने वाला है और इन पर भगवान शिव और मां parvati की विशेष कृपा बरसने वाली है। आप नया घर, गाड़ी या फिर कोई और भी दूसरी वस्तु को खरीद सकते हैं। व्यापारियों के लिए ये समय शुभ रहेगा। हर काम में आपको सफलता भी मिलेगी। मेष राशि वाले लोग हर सोमवार के दिन भगवान शिव की उपासना करते रहें, इससे आपको लाभ मिलेगा। दूसरा, कन्या राशि। इस महासंयोग से कन्या राशि के जातकों के जीवन में अपार धन समृद्धि और खुशियां आएंगी। माता parvati और शिव जी की कृपा इन पर बनी रहेगी, जिससे कि इस राशि के लोग खुद में अलग ही ऊर्जा का अनुभव महसूस करेंगे। इसके साथ ही साथ इन्हें कई तरह से आर्थिक लाभ होगा। इस राशि के लोगों के घर में हर्ष और उल्लास का माहौल भी बना रहेगा। तीसरा, वृषभ राशि। ये समय वृषभ राशि वालों के लिए बहुत ही शुभ समय है और इनके सभी कार्य बनते हुए नजर आ रहे हैं और भगवान शिव और माता parvati की भी इन पर विशेष कृपा रहने वाली है। व्यापारियों को व्यापार में भारी धन लाभ मिलेगा। कार्य क्षेत्र में आने वाली सभी बाधाओं से मुक्ति मिलेगी। घर परिवार में खुशी का वातावरण बना रहेगा।
चौथा, तुला राशि। तुला राशि वाले व्यक्तियों के ऊपर माता parvati और शिव जी की अपार कृपा दृष्टि बनी हुई है, जिसकी वजह से इनका समय बहुत ही शुभ रहने वाला है। ये अपने जीवन में बहुत से परिवर्तन देख सकते हैं। जो भी व्यक्ति व्यापारी हैं उनके व्यापार में वृद्धि होगी, जिसकी वजह से इनका मन प्रसन्न रहेगा। पांचवा, मकर राशि। मकर राशि वाले व्यक्तियों को माता parvati और शिव जी की कृपा से इनका समय बहुत ही लाभदायक रहने वाला है, जिसकी वजह से इस राशि के व्यक्ति अपने जीवन में अपार सफलता को प्राप्त करेंगे। विशेषकर जो भी व्यापारी हैं उनके व्यापार में भारी धन लाभ होने की संभावना बनी हुई है। आपके परिवार की आर्थिक स्थिति मजबूत बनेगी। छठा, कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले व्यक्तियों के लिए ये समय बहुत ही शुभ रहने वाला है। जिस कार्य को आप अपनी पूरी मेहनत और लगन के साथ करेंगे उसमें आपको सफलता जरूर प्राप्त होगी। माता parvati और शिव जी की कृपा दृष्टि इस राशि वाले व्यक्तियों के ऊपर बनी हुई है, जिसकी वजह से ये अपने जीवन में सफलता की नई ऊंचाइयों को छूने वाले हैं। next9spiritual से विनीत राय की रिपोर्ट।